प्रिय शिक्षार्थियों, आप सभी का इस वीडियो लेक्चर में पुनः स्वागत है, अभिनंदन है। जैसा कि हम लोगों ने पिछले लेक्चर में MAED 101 प्रश्न पत्र की प्रथम इकाई शिक्षा दर्शन के संप्रत्यय को समझा, उसकी विषय वस्तु को जाना। आज हम इसी प्रश्न पत्र की दूसरी इकाई शिक्षा की अवधारणा तथा कार्य के अंतर्गत शिक्षा क्या है, शिक्षा का शाब्दिक अर्थ क्या है, शिक्षा के विभिन्न प्रकार क्या हैं, इसके विषय में चर्चा करेंगे। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि शिक्षा मानव विकास का मूल साधन है। किसी भी समाज की उन्नति शिक्षा के माध्यम से ही होती है। शिक्षा के द्वारा मनुष्य की जन्मजात शक्तियों, अंतर्निहित योग्यताओं, उसके अंतर्गत मूल्यों आदि का विकास किया जाता है। शिक्षा को सदैव ही समाज की प्रगति का साधन माना जाता है। शिक्षा के द्वारा ही किसी भी समाज की, किसी भी राष्ट्र की और व्यक्ति की उन्नति होती है। जिस देश के, राष्ट्र के और समाज के नागरिक जैसे होंगे, वैसे ही उस देश की प्रगति होगी, उस राष्ट्र की प्रगति होगी। शिक्षा व्यवस्था प्रत्येक राष्ट्र का कर्तव्य होता है और वो अपने नागरिकों के विकास के लिए, सर्वांगीण विकास के लिए शिक्षा की व्यवस्था करता है। बच्चे के जन्म के या हम भारतीय परंपरा अनुसार देखें तो बालक में सीखने की प्रवृत्ति जन्म से पूर्व गर्भावस्था से ही प्रारंभ हो जाती है। जैसे कि अभिमन्यु ने अपने माँ की गर्भ में ही चक्रव्यूह के अंदर घुसना सीख लिया था, क्योंकि अर्जुन ने चक्रव्यूह तोड़ने से संबंधित चर्चा अपनी पत्नी से कर रहे थे, उस समय अभिमन्यु गर्भ में था और वो उसी समय से सीख लिया। परंतु आधुनिक भारतीय शिक्षा व्यवस्था में मनुष्य का जब जन्म होता है, तब से वो सीखना प्रारंभ कर देता है और उसकी शिक्षा प्रारंभ हो जाती है। जन्म के बाद बच्चा चलना फिरना सीखता है, संस्कारों को सीखता है, मूल्यों को सीखता है और ये सब अपने परिवार से, अपने समाज से, अपने आस पास से सीखता है। लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है, वयस्क होता जाता है तो उसके लिए एक शिक्षा की व्यवस्था की जाती है और वो उस शिक्षा को विद्यालय शिक्षा के नाम से जाना जाता है या हम उस शिक्षा को औपचारिक शिक्षा कह सकते हैं। किसी भी शब्द के अर्थ को समझने के लिए उसके शाब्दिक अर्थ को जानना अति आवश्यक होता है। अगर हम उसके शाब्दिक अर्थ को जान लेते हैं तो हम उसके संप्रत्यय को भली भांति समझ सकते हैं। शाब्दिक अर्थ से अभिप्राय होता है कि उस शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई। जैसे शिक्षा शब्द की अगर हम उत्पत्ति के विषय में या उसके शाब्दिक अर्थ को जानना चाहते हैं तो हिंदी में शिक्षा शब्द शिक्ष धातु से बना है, जिसमें अप्रत्यय लगा करके शिक्षा शब्द बना। शिक्षा शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है सीखना और सिखाना, और इसमें जो अप्रत्यय लग जाता है तो वो सीखने सिखाने की प्रक्रिया हो जाती है। इस प्रकार से शिक्षा शब्द का शाब्दिक अर्थ हुआ सीखने सिखाने की प्रक्रिया। अगर हम इसके शिक्षा शब्द के अंग्रेजी शब्द को देखते हैं तो शिक्षा शब्द को अंग्रेजी में एजुकेशन कहा जाता है। एजुकेशन लैटिन भाषा के एजुकेटम शब्द से बना हुआ है और एजुकेटम लैटिन भाषा के ही दो शब्दों ई और डीको से बना हुआ है। ई का मतलब होता है अंदर से और डीको का अर्थ होता है प्रकट करना। इस प्रकार से एजुकेशन शब्द का अर्थ हुआ कि जो मनुष्य के अंदर, बालक के अंदर शक्तियाँ विद्यमान हैं, उसको बाहर की ओर लाना है, बाहर की ओर प्रकट करना है। स्वामी विवेकानंद ने भी कहा है, मनुष्य में अंतर्निहित पूर्णता की अभिव्यक्ति ही शिक्षा है। अर्थात जो मनुष्य के अंदर शक्तियाँ पूर्ण से विद्यमान हैं, बालक के अंदर जो शक्तियाँ पूर्व से विद्यमान हैं, उनको प्रकटन करना, बाहर लाना, यही शिक्षा है। वास्तव में प्रत्येक बालक में जन्म के समय से ही जन्मजात कुछ शक्तियाँ विद्यमान रहती हैं और जब उसको उचित वातावरण मिलता है, उचित शिक्षा मिलती है, तो उसका सकारात्मक दिशा में विकास होता है और यही सकारात्मक दिशा में विकास ही शिक्षा है। एजुकेशन के अतिरिक्त लैटिन भाषा के ही एजुसियर, एजुकेयर भी शिक्षा के शाब्दिक अर्थ के या शिक्षा की उत्पत्ति के विषय में प्रयोग किए जाते हैं और इन शब्दों का भी अर्थ यही होता है कि हम बालक की जो शक्तियां हैं उसको निकालें। इन दोनों शब्दों का अर्थ भी आगे बढ़ाना, to bring out, to lead out ही होता है। इस प्रकार से हमने देखा कि शिक्षा का या एजुकेशन का जो शाब्दिक अर्थ है वो ये है कि बालक की जो अंदर शक्तियां हैं, जो जन्मजात शक्तियां हैं, उनका विकास करें, उनको प्रफुल्लित करें, उनका सर्वांगीण विकास करें, यही शिक्षा है। महात्मा गांधी जी ने भी शिक्षा को परिभाषित करते हुए कहा है कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा मनुष्य की आत्मा, शरीर एवं मन के सर्वांगीण तथा सर्वोत्कृष्ट विकास से है। अर्थात केवल सर्वांगीण विकास ही नहीं करना है, बल्कि उसके अंदर जो निहित हैं, क्षमताएं हैं, उनका सर्वोत्कृष्ट, सर्वोत्तम विकास करना है, यही शिक्षा है। प्रसिद्ध दार्शनिक अरस्तु ने शिक्षा को परिभाषित करते हुए कहा है कि जो स्वस्थ शरीर है उसमें स्वस्थ मन का विकास करना ही शिक्षा है। अर्थात education is the creation of sound mind in a sound body. कि अगर हम पहले स्वस्थ शरीर का निर्माण करें, अगर व्यक्ति का शरीर स्वस्थ होगा तो उसमें स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होगा, विकास होगा, ये शिक्षा है। जॉन डीवी ने तो शिक्षा को जीवन ही मान लिया है। उनका कहना है कि शिक्षा ही जीवन है और जीवन ही शिक्षा है। यदि शिक्षा नहीं है तो जीवन नहीं है और बिना शिक्षा के जीवन सफल नहीं हो सकता है, प्रगति नहीं हो सकती है, गतिशील नहीं हो सकता है। डीवी ने शिक्षा को एक त्रिध्रुवी प्रक्रिया माना है और कहा है कि शिक्षा के तीन ध्रुव हैं, एक शिक्षक है, एक शिक्षार्थी है और पाठ्यक्रम है। इन तीनों को बगैर शिक्षा संचालित नहीं हो सकती है। अर्थात शिक्षक है जो शिक्षा प्रदान करता है, शिक्षार्थी है जो शिक्षा ग्रहण करता है। लेकिन ये शिक्षा क्या ग्रहण करेगा, शिक्षक शिक्षार्थी को क्या शिक्षा देगा, इसके लिए एक पाठ्यक्रम का होना डीवी आवश्यक मानता है। इस तरह से डीवी ने शिक्षक शिक्षा के तीन ध्रुव निर्धारित किए, शिक्षक, शिक्षार्थी और पाठ्यक्रम। डीवी शिक्षा को परिभाषित करते हुए कहता है कि शिक्षा वो है जो व्यक्ति को अपने वातावरण को नियंत्रित करने, उसके साथ अनुकूलन करने की योग्य बनाती है, जिससे वो अपना और समाज का विकास कर सके। पेस्टालॉजी ने शिक्षा को परिभाषित करते हुए कहा है कि शिक्षा बालक के अंतर्निहित शक्तियों का स्वाभाविक, समरस एवं प्रगतिशील विकास है। अर्थात जो व्यक्ति के अंदर स्वाभाविक प्रवृत्तियां हैं उनको हम विकसित करें, उनको हम आगे की ओर बढ़ाएं, यही शिक्षा है। इस प्रकार से अगर हम इन सभी परिभाषाओं जो अभी हमने चर्चा की, इनका विश्लेषण करते हैं तो हम पाते हैं कि शिक्षा व्यवहार में परिवर्तन है, परंतु यह परिवर्तन सकारात्मक हो, नकारात्मक नहीं। यदि कोई व्यक्ति चोरी करना सीख लेता है तो ये अधिगम तो हो गया, व्यवहार में उसके परिवर्तन तो हो गया, लेकिन ये शिक्षा नहीं है। अगर हम सार रूप में कहें, शिक्षा के अर्थ को सार रूप में समझें, तो हम कह सकते हैं कि शिक्षा व्यवहार का परिमार्जन है। Education is the modification of behaviour. अर्थात जो व्यक्ति का व्यवहार है उसमें हम और अधिक परिमार्जित करके उसको और अधिक उन्नतशील बनाएं, उसको और अधिक समाज सम्मत बनाएं, उसको और अधिक राष्ट्र सम्मत बनाएं और शिक्षा के द्वारा हम ऐसे नागरिकों का निर्माण करें जो राष्ट्र के, समाज के विकास में अपना योगदान दे सके, तभी हम इसको शिक्षा मानेंगे और यही शिक्षा की संकल्पना भी है। अभी हमने शिक्षा के शाब्दिक अर्थ को और विभिन्न शिक्षा शास्त्रियों द्वारा दी गई परिभाषाओं को जाना और उसके आधार पर शिक्षा के संप्रत्यय को समझा। अब हम विभिन्न दृष्टिकोणों से शिक्षा के संप्रत्यय को समझने का प्रयास करेंगे। जैसे शिक्षा का जो दार्शनिक दृष्टिकोण है, वो मनुष्य को पूर्ण मानता है और मनुष्य की इस पूर्णता को विकसित करना शिक्षा का लक्ष्य मानता है और ये मानता है कि मानव जीवन की उन्नति का साधन शिक्षा ही है। भारतीय दर्शन में तो शिक्षा को मुक्ति का साधन माना गया है। कहा भी गया है कि सा विद्या या विमुक्तये, अर्थात शिक्षा वो है जो हमको मुक्ति दिलाती है, मोक्ष दिलाती है। अगर हम शिक्षा के समाजशास्त्री संप्रत्यय को समझें तो शिक्षा समाज का दर्पण है। किसी भी समाज की उन्नति और उस समाज का निर्माण शिक्षा की प्रक्रिया के द्वारा ही निर्धारित होता है। शिक्षा एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है। जन्म से लेकर या कहें तो जन्म से पूर्व गर्भावस्था से लेकर मानव जीवन के अंतिम समय तक किसी न किसी रूप में शिक्षा चलती रहती है और व्यक्ति समाज से, अपने अनुभवों से, परिवार से शिक्षा प्राप्त करता रहता है। इस प्रकार से शिक्षा सामाजिक विकास की, सामाजिक उन्नति की एक प्रक्रिया है। अगर हम इसके राजनैतिक संप्रत्यय की बात करें, राजनीति शास्त्रियों का केंद्र बिंदु शासन तंत्र होता है, राज्य तंत्र होता है और उस राष्ट्र के, राज्य के सुचारू संचालन के लिए श्रेष्ठ व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। तो राजनीतिक दृष्टिकोण से शिक्षा का अभिप्राय श्रेष्ठ नागरिकों का निर्माण करना है। ऐसे नागरिकों का निर्माण जो मन, कार्य व्यवहार आदि से राष्ट्र की प्रगति में, राष्ट्र की उन्नति में अपना योगदान प्रदान करें। अगर हम शिक्षा के मनोवैज्ञानिक संप्रत्यय की बात करते हैं तो शिक्षा बालक तथा मनुष्य के चित्त, मन, अहंकार, व्यवहार आदि का समुचित दिशा में विकास करना, उसके व्यवहार को परिमार्जित करना ही शिक्षा है। इस प्रकार से हमने विभिन्न दृष्टिकोणों के आधार पर शिक्षा के अर्थ को भी समझा। अगर हम संकुचित रूप में शिक्षा को परिभाषित करते हैं तो जो विद्यालय में एक निश्चित समय में, एक निश्चित स्थान में, एक निश्चित व्यक्ति के द्वारा और एक निश्चित पाठ्यक्रम के आधार पर शिक्षा प्रदान करते हैं तो ऐसी शिक्षा को हम संकुचित शिक्षा कह सकते हैं। यही शिक्षा जब हम किसी भी माध्यम से, अनुभवों के माध्यम से, परिवार के माध्यम से, समाज के माध्यम से, विद्यालयों में प्राप्त होने वाली शिक्षा, टेलीविज़न के माध्यम से, समाचार पत्रों के माध्यम से या अन्य किसी भी माध्यम से, कहीं से भी हम जो शिक्षा ग्रहण करते हैं, वास्तव में वही शिक्षा का वास्तविक स्वरूप है और यही शिक्षा का व्यापक स्वरूप है। इस प्रकार से अगर हम शिक्षा के विभिन्न संप्रत्ययों को, शिक्षा के शाब्दिक अर्थ को, विभिन्न दृष्टिकोणों को और विभिन्न शिक्षा शास्त्रियों, दार्शनिकों द्वारा दी गई परिभाषाओं को अवलोकन करते हैं, उनका विश्लेषण करते हैं, तो हम पाते हैं कि शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है। शिक्षा एक अविरल सतत चलने वाली प्रक्रिया है जो सदैव गतिशील रहती है। शिक्षा कभी स्थिर नहीं हो सकती। जैसे जैसे समाज का परिवर्तन होता है, समाज में परिवर्तन आता है, राष्ट्र की प्रगति होती है, वैसे वैसे शिक्षा का स्वरूप भी परिवर्तित होता जाता है। जैसे प्राचीन काल में शिक्षा को मुक्ति का साधन माना गया, धीरे धीरे शिक्षा का और विकास हुआ, उसमें और परिमार्जन हुआ और शिक्षा के विभिन्न रूप हमारे सामने आए और शिक्षा व्यवस्था में भी परिवर्तन होता गया। प्राचीन काल में शिक्षा गुरुकुलों में दी जाती थी। वैदिक काल में धीरे धीरे कुछ आश्रमों में, बौद्धकालीन में मठों में शिक्षा प्रदान की जाती थी। कुछ विश्वविद्यालयों की भी स्थापना हुई, परंतु जैसे जैसे शिक्षा की मांग बढ़ी, शिक्षा की आवश्यकता और अधिक महसूस हुई, तो अनेक प्रकार की व्यवस्थाएँ की गईं, चाहे वो ऑनलाइन एजुकेशन हो, चाहे वो डिस्टेंस एजुकेशन हो, चाहे वो परंपरागत शिक्षा की व्यवस्थाएँ हों, इस प्रकार से विश्वविद्यालयों में ऑनलाइन माध्यम से तथा दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से शिक्षा की व्यवस्था की गई और ये परिवर्तन समय समय पर होते रहे। अगर हम शिक्षा के प्रकारों की बात करें तो मुख्य रूप से शिक्षा के तीन प्रकार हैं। जैसा कि अभी हम लोग चर्चा कर रहे थे कि जो एक निश्चित समय में एक निश्चित पाठ्यक्रम के अनुसार एक निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए एक निश्चित व्यक्ति द्वारा एक निश्चित व्यक्ति को और एक निश्चित पद्धति के द्वारा शिक्षा प्रदान की जाती है, वो शिक्षा का औपचारिक रूप है, फॉर्मल एजुकेशन है। और जो हम अपने परिवार से, समाज से, राष्ट्र में से कहीं भी किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्थान पे अनायास ही शिक्षा प्राप्त कर लेते हैं, वो शिक्षा का नॉन फॉर्मल रूप है, अनौपचारिक रूप है। तीसरा जो शिक्षा का एक इन दोनों के मध्य का रूप है, औपचारिक तथा अनौपचारिक के, वो इनफॉर्मल निरौपचारिक शिक्षा। दूरस्थ शिक्षा एक निरौपचारिक शिक्षा का ही रूप है, क्योंकि इस शिक्षा में ये बाध्यता नहीं होती है कि आपको किसी एक निश्चित स्थान पर आना है, फेस टू फेस क्लास करना है, बल्कि आप स्वतंत्र होते हैं। हाँ, कुछ बाउंडेशन होती हैं कि आपको परीक्षा पास करना है, एक करिकुलम भी होगा, फ्लेक्सिबिलिटी होती है आपको, और उसका सर्टिफिकेशन भी होता है। जबकि जो अनौपचारिक शिक्षा है उसमें किसी सर्टिफिकेशन की व्यवस्था नहीं होती है। तो इस तरह से शिक्षा का तीन रूप औपचारिक, अनौपचारिक तथा निरौपचारिक हैं। शिक्षा के अन्य प्रकारों में भी व्यक्तिगत शिक्षा, सामूहिक शिक्षा, सामान्य शिक्षा, विशिष्ट शिक्षा आदि भी हैं। सामान्य शिक्षा वो होती है जो सभी व्यक्तियों के लिए होती है, एक सामान्य व्यवस्था होती है। लेकिन विशिष्ट शिक्षा एक ऐसी शिक्षा है कि जिसमें व्यक्ति की जिस क्षेत्र में विशेष योग्यता होती है उस क्षेत्र में उसके अंदर कौशलों का विकास करना और हम कहें तो ये एक प्रकार की रोजगार परक शिक्षा होती है। जैसे इंटरमीडिएट के बाद विद्यार्थी कोई इंजीनियरिंग में जाता है, कोई चिकित्सा के क्षेत्र में जाता है, कोई अध्यापक शिक्षा के क्षेत्र में जाता है तो ये एक प्रकार से विशिष्ट शिक्षा है, क्योंकि इसमें विशेष क्षेत्र पर उसको शिक्षा प्रदान की जाती है, उसके अंदर कौशलों का विकास किया जाता है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि शिक्षा का औपचारिक, अनौपचारिक, निरौपचारिक प्रकार से क्या अभिप्राय है। शिक्षा, सामान्य शिक्षा और विशेष शिक्षा या विशिष्ट शिक्षा कहें तो इसका क्या अभिप्राय है। लेकिन अगर हम इन सभी को विश्लेषित करें तो ये स्पष्ट होता है कि शिक्षा वास्तव में व्यवहार का परिमार्जन ही है। अब हम शिक्षा के क्या कार्य हैं, थोड़ा इसके विषय में भी चर्चा कर लेते हैं। अगर हम शिक्षा के मानव जीवन से संबंधित कार्यों को देखें तो वास्तव में शिक्षा व्यक्ति के, मनुष्य की जो शक्तियाँ हैं उनको परिमार्जित करना है, उनका मार्गांतरीकरण करना है। किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व का पूर्ण विकास करना भी एक शिक्षा का कार्य है। व्यक्तित्व में चाहे उसका बाह्य स्वरूप हो, चाहे उसका आंतरिक स्वरूप हो, इन दोनों का विकास करना शिक्षा का कार्य है। और मनुष्यों में उत्तम चरित्र, नैतिकता, मूल्यों का विकास करना भी शिक्षा का कार्य है। व्यक्ति के अंदर सामाजिक भावना, आध्यात्मिकता का, राष्ट्र निर्माण का विकास करना शिक्षा के कार्य हैं। शिक्षा के द्वारा ही व्यक्ति का सर्वांगीण विकास किया जाता है। अगर हम राष्ट्रीय जीवन से संबंधित कार्यों की चर्चा करें तो शिक्षा कुशल श्रमिकों का विकास करना, ऐसे कुशल श्रमिक जो अपनी विशिष्टता से संबंधित क्षेत्र में अपना योगदान प्रदान कर समाज और राष्ट्र की उन्नति में योगदान दे सकें। नेतृत्व के लिए प्रशिक्षण प्रदान करना भी शिक्षा का कार्य है। हमें श्रेष्ठ नागरिकों के साथ-साथ कुछ ऐसे नागरिकों का भी निर्माण करना है ऐसे नागरिकों को प्रशिक्षित करना है जिससे कि उनके अंदर नेतृत्व की क्षमता का विकास हो सके, नेतृत्व कर सकें। यह भी शिक्षा का कार्य है। अगर हम शिक्षा के अंतर्राष्ट्रीय कार्यों की बात करें तो शिक्षा के द्वारा ही अंतर्राष्ट्रीय भावना का, विश्व बोध का, अंतर्राष्ट्रीय समझ का, विश्व कल्याण का कार्य भी शिक्षा का ही है। हमारे यहाँ तो कहा ही गया है कि वसुधैव कुटुंबकम, अर्थात ये संपूर्ण विश्व ही हमारा परिवार है और इसके कल्याण के लिए कार्य करना, इसके कल्याण के लिए नागरिकों को तैयार करना, विश्व बंधुत्व की भावना का विकास करना, ये शिक्षा के कार्य के अंतर्गत ही आता है। इस प्रकार से आज हम लोगों ने शिक्षा का क्या अर्थ है, शिक्षा का विभिन्न दृष्टिकोणों के आधार पर क्या संप्रत्यय है, शिक्षा के कार्य क्या हैं, शिक्षा के प्रकार क्या हैं, इनके विषय में चर्चा की, परिचर्चा की। आप लोगों ने बहुत ध्यानपूर्वक, धैर्यपूर्वक सुना, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी को बहुत बहुत साधुवाद।